Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार जी। जैसे आप सब जानते हैं कि पंजाब में और पूरे भारत में इन दिनों लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन पार्ट टू, और निर्देश दिए गए हैं कि बड़ी सख्ती से इसका पालन किया जाए। मैं यहाँ से गुजर रहा था तो मैंने देखा कि यहाँ लॉकडाउन का पालन नहीं हो रहा है और उनसे पूछने के लिए मैं रुका हूँ कि ये भीड़ यहाँ इकट्ठी हुई है, दिखाइए भीड़ जरा, इधर से दिखाइए पूरा, सभी को दिखाइए। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि लॉकडाउन के इतने सख्त आदेश होने के बावजूद ये लॉकडाउन का पालन क्यों नहीं हो रहा है? तो आप यहाँ आज बताएंगे आप, आपका नाम क्या है?
सुरेंद्र सिंह साहब।
ये लॉकडाउन का सख्ती से ऑर्डर हुआ है, ये आप लोग क्यों नहीं इसका पालन कर रहे हो?
सर हम लोग का जब से लॉकडाउन हुआ तब से खाने के लिए कोई सुविधा नहीं है साहब।
खाने की सुविधा नहीं है?
नहीं है सर, ना जाने का सुविधा है ना खाने का सुविधा है।
तो आप लोगों ने बताया नहीं यहाँ पर जो लोकल लीडर्स हैं या प्रशासन में है?
कोई कुछ नहीं कर रहा है, सब आकर के धमकी दे कर के चले जाते हैं।
धमकी देकर किस बात की?
क्योंकि ये करते हो तो लोग वो करते हो, हम लोग को कुछ खाने का नहीं मिलता तो हम आपके पास सरकार गवर्नमेंट के पास जाएंगे ही, हाँ कहेंगे ही अपना समस्या, तो दूसरे कोई आकर के यहाँ पर धमकी देते हैं। तो बताइए सर,
कौन धमकी देता है? आप पुलिस को कंप्लेंट क्यों नहीं कर रहे?
सर हम लोग क्या कर, हम लोग गरीब आदमी मजदूरी कमाने वाला, हम लोग क्या कंप्लेन कर सकते हैं?
सब्जी लेने जाते हैं रो, रो, रोड पे सब्जी लेने जाते हैं तो पुलिस वाले डंडा मारते हैं।
क्या समस्या आ रही?
कमरे में रहेंगे तो सब्जी कौन ला के देगा? राशन नहीं है हमारे पास, रूम में तेल नहीं है। अगर हम रोड पे नहीं जाएंगे तो हमको राशन कहाँ से मिलेगा? पुलिस वाला देखता है तो दौड़ा दौड़ा के डंडा मारता है मेरे को।
ठीक है, तो आप और क्या कुछ बोलना चाहता है कि किस लिए बाहर हो आप? हाँ जी बताइए। ये अपने कमरों में क्यों नहीं रह रहे हो?
देखिए,
मेरा एक सवाल पहले।
कमरे में हम लोग इसलिए नहीं रहे, हमारे रूम में जो है ना रो, रोटी का साधन है, ना आटा है, ना चावल है, कोई साधन नहीं है। हम मजदूर के काम करते हैं, तो हमारे जो है अभी बहुत तकलीफ है खाने पीने का, तो खाने पीने कोई साधन नहीं है। इसके लिए क्या मसला हल होना चाहिए?
तो ये अगर इस तरह चलेगा तो इससे से बीमारी फैलने का और डर रहेगा फिर।
एकदम लगेगा। तो इसका कानून भाई कीजिए कि अगर सख्त शासन आप किए हैं कि कमरे में बंद रहो तो कमरे में भूखे रहेंगे बंद, कि उसके खाने पीने के लिए भी साधन चाहिए।
कौन कह रहा है अभी? हाँ जी, क्या कह रहे हैं आप?
आप बोलिए।
क्या कह रहे हैं?
जब खाने को कख नहीं मिलना, जब सौदा बांटते हैं वो बारो बार बांटते हैं, किसी का पास आधार कार्ड होता है, किसी के पास नहीं होता, तो क्या नहीं उसको उसकी जो नाम लिखा गया है उसको राशन देंगे, दूजे को क्यों नहीं मिलेगा?
हम्म।
इसमें राजनीति चल रही है।
हाँ।
यहाँ यही हो रहा है अपने बंदे को राशन पानी दे देते हैं दूजा भूखा मरे।
एक जगह नाम भी लिखाए थे नाम लिख लिया लेकिन राशन नहीं कुछ कुछ नहीं मिला।
जब जब बोलते हैं जिसके पास राशन
तो ये सरकारी नंबर एक सरकार ने ये दिया हुआ है कि 112 पर कॉल करके डीसी साहब को कॉल कीजिए और जिसको राशन नहीं है कितने बंदे हैं तो उनके लिए उन्होंने इसका प्रबंध किया कि कॉल करके राशन मंगाइए। आपने किया?
कुछ भी नहीं दिया यहाँ। हाँ कहते वहाँ दे दिया बंदे को अपने बंदे को दे देते हैं दूजा दूजा बंदा भूखा रहे।
मेरे आप सबसे निवेदन है कि जितने भी हैं दूर दूर रहें। अगर आप बाहर भी घरों से आए हो तो ये इसका सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए, आपकी बात सुनी जा रही है। हाँ जी, आप अभी देख रहे थे कि जो इन्होंने कहा है मजदूरों ने कि हम कमरों में कैसे रहें, लॉकडाउन का पालन कैसे करें जब हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। और दूसरी बात ये कह रहे हैं कि यहाँ पर राशन का जो वितरण हो रहा है वो ठीक से नहीं हो रहा है, अपने चहेते लोगों को राशन दिया जा रहा है और इन तक राशन नहीं पहुँच रहा है। इसलिए इसके अलावा आप कुछ और भी कहना चाहते हैं?
कहना ये जाते हैं जब रोड पर राशन बांटते हैं जब जिसकी पर्ची लिखती है दूजे का को है ही नहीं हमारे पास वो क्या करेगा?
ये बात भी जायज़ है। अब किसी के पास आधार कार्ड है या नीला कार्ड नहीं बना है, कुछ नहीं बना है, उसको भूख तो लगी है, वो खाना तो खाएगा ही, तो उसका भी पेट लगा हुआ है।
क्या उसका पेट नहीं है?
इनकी बात जो मांग ठीक है, लेकिन मैं इनसे सभी से निवेदन करता हूँ दोबारा जो इतना हम यहाँ पर लोग इकट्ठे हुए हैं कि लॉकडाउन का पालन करें। जो आपकी बात हम इस खबर के जरिए पहुँचा रहे हैं प्रशासन तक, और मैं आपको बता रहा हूँ कि 112 नंबर पर कॉल करना है।
वो नहीं सुनता है कोई।
हाँ जी।
आप दोबारा कीजिए, कितने कीजिए, वो मालूम तो पड़ेगा क्या कहते हैं।
नहीं सुनते हैं हम चार बार किए हैं पाँच बार
कंप्लेन दिए हैं हम खुद बात किए
या
देखिए।
हैं।
एक एक एक
नंबर भी है हम लोग का।
दो दो कंप्लेन दिए हैं कोई सुनवाई
एक गान पर
नहीं सुनते
नहीं है।
हाँ
एक इधर सुन।
तो तो आप देख रहे हैं कि हमारे कहने के बावजूद ये लोग कह रहे हैं कि 112 पर भी 112 नंबर पर भी सुनवाई नहीं हो रही है।
कोई सुनवा नहीं लेता। भी हम फ़ोन किए हैं।
तो हमारी प्रशासन के आगे यही रिक्वेस्ट है कि इन लोगों की समस्या सुनी जाए। भाई साहब भी कुछ कहना चाहते हैं। हाँ जी,
सर जी ऐसा कि यहाँ पर अभी तक कोई छिड़काव लॉकडाउन करने नहीं आया। दूसरी बात यहाँ पर कोई प्रशासन नहीं पूछ रहा कि यहाँ मजदूर आदमी कैसे है कैसे नहीं है। आपसे यही विनती है कि यहाँ भी ख्याल किया जाए इस एरिए का बस।
धन्यवाद।
नहीं इतना तो ज़रूरी।
हम बिहार से रहने वाले हैं सर।
बिहार से हैं ये सभी जो पीछे हैं, ये सब बिहार के यूपी?
जी। कुछ बिहार के हैं कुछ यूपी के कुछ झारखंड के हैं।
अच्छा, तो ये आप सभी लोग फैक्ट्रियों में काम करते हैं?
जी। जी।
तो फैक्ट्री वालों को तो कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी?
जी दिक्कत तो आ रही है सर अभी तनख्वाह पूरी अभी मिली नहीं है कुछ मिल भी गई है।
सरकार ने तो कहा है ना कि फैक्ट्री वाले तनख्वाह देंगे, तनख्वाह नहीं काटेंगे।
पूरी तनख्वाह देंगे तभी तो सर। पर वो अभी बोलते हैं आगे बताएँगे।
अच्छा, तनख्वाह नहीं। अच्छा अच्छा, तो फिर कैसे गुजर बसर चल रहा है?
हाँ। तो अभी राशन उधारी लेते थे अब वो भी कहते पैसा नगद दो।
अच्छा, दुकानदार उधार नहीं देता है अब।
जी। देते हैं थोड़ा बहुत उधार भी देते हैं। कोई कहते हैं नगद भी खाओ कहते हैं हम कितना उधार देंगे सब उधार खाने वाला कोई पैसा नहीं दे रहा।
ठीक है, तो कुल मिलाकर थोड़ा औसत औसत सा गुजारा आपका हो रहा है, बहुत बहुत दिक्कत आ रही है।
जी। हाँ दिक्कत ही हो रहा है बड़ी तंगी से कर रहे हैं जी।
अच्छा, आप बताइए जी, क्या समस्या कोई आ रही है इधर?
हाँ जी सर। समस्या तो हम लोगों को सर ना तो कंपनी मालक कोई देने को तैयार है कुछ और ना ही मतलब सरकार तरफ से कोई सुविधा मिला है। बस हम लोग जो है सो ऐसे ही अपने पास में जो है थोड़ा बहुत कभी खाते हैं कभी ऐसे ही सो जाते हैं यही हाल है हम लोगों का।
अच्छा, तो ये सभी का यही हाल है, सभी को पैसे सरकार फैक्ट्री वाले दे रहे हैं। कितने लोग कह रहे हैं, आप में से कितने लोग कह रहे हैं कि जिनको फैक्ट्री में पैसे नहीं मिल रहे हैं?
फैक्ट्री वाले नहीं देते हैं जो अपना कमाई हो वो खुद नहीं देते हैं वो भी रोक देते हैं।
और कितने लोग कितने लोग कह रहे हैं कि फैक्ट्री वाले पैसे नहीं दे रहे हैं?
जब अपना काम किया हुआ नहीं देते हैं तो दूसरा जब अपना काम किए हुए नहीं देते हैं तो अपने घर से कहाँ दे पाएँगे?
सरकार ने तो कहा है कि काम भी नहीं करेंगे, फैक्ट्री बंद है, तो भी उनकी तनख्वाह नहीं कटनी है, उनको देना है।
नहीं देते हैं।
सर ना तो कोई दिहाड़ी दे
नहीं दे रहे
नहीं दे रहे हैं।
नहीं दे रहे हैं।
कोई कंपनी वाला दिहाड़ी दे रहा है ना कोई कोई।
आप में से कोई ऐसा आदमी है जिसको फैक्ट्री मालिक ने पूरे पैसे दे दिए हों या तनख्वाह नहीं काटी है? कोई ऐसा आदमी है? हाथ खड़ा करो। हाँ जी बहन जी बताइए, क्या तकलीफ आ रही है?
हम लोग का चार चार बच्चे हैं किराए पर रहता है राशन पत्तर कुछ नहीं है। हम लोग क्या खाएँगे? बिहार का रहने वाला है।
क्या कहते हैं, राशन देना है कि नहीं देना?
राशन देना है कि नहीं देना है? हम लोग के जाने का साधन नहीं है कैसे घर घर भी जा सकते हैं? चार चार दिन भूखा रहता है बच्चे लोग क्या खाएगा? चार
तो आप क्या क्या, क्या कहना चाहते हैं कि अगर प्रशासन आपको राशन नहीं देता तो घर जाओगे?
राशन नहीं मिलेगा तो घरे जाएँगे अगर साधन मिलेगा तभी तो जाएँगे।
कैसे जाएंगे?
कैसे जाएँगे मैं लोग?
कोई साधन तो चल नहीं रहा है।
कोई साधन तो है ही नहीं सब्जी जाता है तो सब्जी नहीं मिलता है पुलिस दबाता है तो बच्चे भागता है इंसान भागता है तो कैसे रूम में रहेगा?
तो आपने देखा ये महिला क्या कह रही है कि जब लोग सब्जी के लिए कोई एक आध जाता है बाहर तो उसको पुलिस डंडे मारती है, अगर राशन मांगते हैं तो राशन नहीं मिल रहा है, अगर ये अपने गांव भी नहीं जा सकते तो जाएं कहाँ पर?
यहाँ का प्रधान है उसके बोलता है तो बोलता है कि नहीं मिलेगा आपको कार्ड।
सीधी सीधी सी बात है, ये इसका हल प्रशासन के पास ही है और प्रशासन को निकालना पड़ेगा कि ये मुझे सभी प्रवासी नज़र आ रहे हैं, सभी प्रवासी मजदूर हैं, प्रशासन के बारे में सोचे और उनके खाने पीने का इंतजाम करे। धन्यवाद।